तो हे गाईज वेलकम बैक आन आवर वीडियो माइनम इस सजाज़ाद एन यो रोचुगाउन सजाद रीन्स मुझे अपना सबसे बड़ा औरगन देखने दो अरे कम आन डूड मैं तुम लोग की स्किन की बात कर रहा हूँ क्या हुआ तुम लोग क्या सोच रहे थे यूजी तुम लोग की स्किन तुमारे बाड़ी का सबसे बड़ा औरगन है इट अल्टा डेलिकेट इस्पेशलि ये एरिया जो तुमारे चेहरे के आसपास है और जब तुम लोग कुछ गलत करते हूँ अपने स्किन के साथ और तुम लोग की skin को पसर नहीं आता तो इससे reactions होने लगते हैं और redness और rashes और एचने breakouts और dryness और oily स्कीन इस अभी effects से reaction के और हम लोग मेंसे जादातर लोग ये गलती करते हैं हमारे स्कीन के साथ इसलिए reactions हमारे स्कीन की तरफ से एक सिगनल होता है वो बताना चाहता है कि तुम लोग अपने face पर और अपने स्कीन पर ये सब मत करो वेल डूट आज में तुम लोग कुछ इसे ही गलती के बारे में बताने वाला जो कि तुम लोग अपने स्कीन के साथ करते हो और तुमारी स्कीन को परसंद नहीं आता इसलिए तुमारे चेहरे पर अलग-अलग टाइप के reactions होने लगते है इसलिए stop doing this from now नमबर वान your hair product यह जानने का असन तरीका अगर तुम लोग की स्कीन से नफरत करती है तो यह देखो कि तुम लोग के breakouts कहा हो रहे है अगर तुम लोग के hair के आसपास breakouts हो रहे तो chances से कि तुम लोग के hair products तुम लोग के skin में irritation पईदा कर रही है और कार्या कर रही है तो तुम लोग क्या करना चाहते हैं एक switch है मैं चाहता हूँ कि तुम लोग oil based hair product को switch करो जो कि तुम लोग रोज use करते हो water based hair product में oil based hair product are very easy to clog up your pores और उसे दोना बहुत मुश्किल होता है और दूसरी तरफ water based hair product से तुम लोग smoothly अपने बालों को wash कर सकते हो जबी भी तुम लोग नहाने जाते हो इस तरह से तुम लोग अपने बालों के चारों और से गंदगी को निकाल सकते हो नमबर टू talking on your phone अब तुम लोग सोच रहे होंगे कि फोन पर बाला बात करने से क्या हो सकते हैं जादा मत सोचो क्यों कि मैं यहां हूँ तुम लोग को बताने के लिए हैं से पहले वो लोग जो अपने फोन पर इस तरह से बात करते हैं हाई हेलो वाट्सप आम फाइन कि क्या मजाक है सही में सजाद रीज के सबक्राबर वन मिलियन पोच गये हैं क्या बोलो यार आज तो पार्टी करेंगे यार मचा देंगे सब देखते रहे जाएंगे हो गया बात कर लिए मजह हैं अब यह सुनो कि तुम लोग ने यह सब क् तो अब इस से तुम्हारी स्किन को क्या नुक्सान पोचा है एक्शिली तुम लोग का फोन इल बैक्टेरिया बर मस्क्रार निक्षा अब तो इसके मतलब तुम लोग अपने फोन को अपने फेस को इनफेक्शन दे रहे हो जिससे एचने ब्रेक आउट हो सकते हैं चलो मैं मानता हो साथ तुम लोग अप तक ऐसा करते था क्योंकि अप तक मेरी तरह तुम लोग को बताने वाला कोई नहीं था लेकिन अब से बन कुछ भी नहीं अप से तुम लोग कुछ भी ऐसी चीज नहीं कर पाऊगे जिससे कि तुमारी फोन खराब हो क्योंकि मैं यहाँ पर हूँ तुम लोग को बताने के लिए तुम मैं गाइड करने के लिए और अगर तुम लोग सही में अपने स्कीन को बचाना चाहते हो तो मेरे वीडियो लगातार देखते रहो और अब से तुम लोग रोजाना फोन पर बात करते समय यह प्लक का इस्तमाल करो जिसके वैसे तुम लोग को इसकीन इंफेक्शन नहीं होईगी और अब से तुम लोग को अपने फोन के साथ सिर्फ दो चीज़े करने स्वाइपिंग करो और नीचे दिएगे सब्क्राइब वाले बटन पर टैपिंग करो और हमारे फैमिली को जॉइंड करो और नोटिफिक्शन को आल पर सेट करो और जबी भी में आग लगा देने वाले कंटेंट ड्रॉप करूँ तुम लोग के पास सबसे पहले पोचे हैं जिसके वहीं से तुम लोग को बहुत मदद मिलेगी ब्रो और सब्सक्राइब बटन पर सिर्फ एक बार टैप करने जो तुम लोग हमारे फैमिली में आ जाओगे जो कि तुम लोग को आना चाहिए है नमबर त्री लिकिंग यॉर लिफ्स तुम लोग साइद यह सोचते हो कि गीलापन हमारे क्रस्टी लिफ का हल है और साइद यह सच है बट क्या है ना तुम लोग को अच्छी तरह समझने की जरूवत है कि सलाइवा उस ट्राइब का गीलापन नहीं है जो तुमारे लिफ्स तुम लोग तो जानते ही हो कि सलावा कितने तेजी से सूख जाता है और उस एरिया को एकदम से सूखा बना देता है वो क्या है ना जो तुम लोग ने पहली बार शुरुआत की थी ना उसके वाइसे तुमारे लिफ्स बेकार और फटने लगे है तुम लोग को कुछ आईस करने के लिए कुछ अप्लाइ करना होता है और इसे अच्छा रखना होता है मर फॉर नॉट वसिंग यॉर पिलो सीड्स उजह एक बात बता क्या तुम लोग सही में इस चीज का इंतिजार कर रहे हो कि तुम्हारी मम्मी हर महीं ने तुम्हारे कपड़े दोएंगी इसका सी rit मतलब है कि तुम लोग अपने स्कीन को नुक्सान पहुचा रहे हो अगर तुम लोग के स्कीन में जरा भी जलन हो रहे है तो इसका सीदा मतलब ही कि तुम्हारी स्कीन तुमें एक मेशेज बेज रही है और वो मेशेज शाहीज है अरे यार क्या कर रहे हो कभी तो अपने पिलोड सीट दोया करो अचान इसलिए क्योंकि हर राट जभी भी तुम लोग 12 घंटे सोते हो तो सभी पसीने, सभी डेट स्कीन सभी ऑईल्स और सभी हैर प्रोडक्स और ये सभी तुम लोग के पिलो और बेट सीट पर लग जाते हैं और तुम लोग क्या सोच रहे हो ये तुम लोग के स्कीन के लिए अच्छी है अब फॉर्स नॉट बेसक बिल्कुल नहीं, बिल्कुल गलत है तुमारे स्कीन के लिए और तुम लोग और ज़्यादा अपनी स्कीन को इंफेक्शन कर रहे हो अब अगर तुम लोग pillow seats को upgrade करना चाहते हो तो मैरी command करूँगा कि एक बार silk pillow seat try करो वो बहुत ultra soft होता है और हर बार जब तुम लोग अपना सिर उस पर रखते हो तुम लोग के fine lines और wrinkles को रोकता है And finally number 5 Touching your face all the time यह कुछ ऐसी चीज़े जो कि तुम लोग हर बार करते हो जैसा कि तुम लोग हर बार अपने दाड़ी को ऐसे रखते हो जब तुम लोग लगतार सोचने लगते हो जब तुम लोग tired रहते हो तो लगतार अपने face को ऐसे छूते रहते हो और तुम लोग उसी हाथ को अपने स्किन पर रखते हो जिसके वज़े से तुम लोग को इंफेक्शन होते हैं जैसा कि मैंने स्टाटे में कहा था कि यह एरिया अल्टर डेलिकेट होता है और यहाँ पर ब्रेक आउट्स हो सकते हैं और इरिटेशन हो सकते हैं अगर तुम कशारे बाता जो कि तुम लोग गलत कर यहाँ अगर तुम्हें इस पसंद आया तो वीडियो को लाइक करो अपने दोस्तों को सबको सेयर करो थाकि उन्हें भी हैसूस हो कि सब गलत